राजधानी भुपाल इस्थित प्रदेश कॉंग्रेस का रहले में अचित पत्रकार वारता में प्रदेश कॉंग्रेस सद्धेश अरुणियादव ने किसान के मुआफजे के मुद्धे पर कहा कि प्रदेश में किसानों की करीब 22,000 करोड रुपे की फसल का नुकसान हुआ है लेकिन केंद्र सरकार ने केवल 22 करोड रुपे ही पैकेज दिया है अब मुख्यमंतरी शुराव सिंग चौहान को केंद्र सरकार से किसानों की परयाप्त मुआफजा राशी के लिए दिल्ली में धरना दिया था केंद्र सरकार से मात्र 2,300 करोड रुपया मदबदेश्की सरकार को मिला जो मैं सरस्ता हूं की उट के मुँवे जीरा की तरह है राज़ेश विभाग से जो आगड़े भेजे गए वो आगड़े भी इससे कही आजिक थे वो लगबर 4,249 करोड रुपे की थे वही कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने ये भी कहा कि केंद्र सरकार ने प्रदेश के किसानों के लिए एक तरफ कम राशी दी है और किसानों की हालत काफी खराब है तो फिर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी का क्यों सम्मान किया जा रहा है प्रदान मंत्री का बीजेपी संगठन सम्मान कर रहा है देकिन उनके लिए किसानों को बुलाने का काम प्रशासन कर रहा है हुशंगाबास सही दो जिलों के कलेक्टर्स ने किसानों को सम्मिलन में बुलाने का आमंत्रन दिया है ये प्रोटोकॉल का उलंगन है हमारा ये कहना है इसमें ये प्रधान मंत्री की आएं लेकिन आने से पहले जो इस्तिती मदप्रदेश की किसानु की है इसमें आत्मात्य मदप्रदेश की हो रही है वहादा नहीं मिल रहा है किसान दरदर भटक रहा है सरकार की तरफ से कोई मदद नहीं हो रही है सो करोड रुपे का खरचा इस सरकार इसकी बनने वाली है वही सो करोड किसानों बाद एवार देती है और संभान किसका हो रहा है किसानों की मौजब को प्रदानमंत्री संभान कराने के लिए आने में उखिश में मोबाल से EMS TV के लिए कैमरामें डैनी खान के साथ राम पवार की रिपोर्ट